दो सालों के कोरोना महामारी के बाद भारती अर्थव्यवस्था पट्री पर लोटने लगी है वित्तवर्ष 2022-23 की पहली तिमाही अप्रेल से जून के बीच भारती अर्थव्यवस्था ने 13.5% के दर से विकास किया है जबकि 2021-22 की पहली तिमाही में 20.1% GDP रहा था तो चौथे तिमाही जनवर इससे मार्च के बीच देश का आर्थिक विकास दर 4.1% रहा था दरसल 2021-22 के लोग बेस और घरिलू मांग में तेजी के चलते GDP ग्रोथ रेट बढ़ा है साथ इस तिमाही में निवेश खपत में 30 देखी गई है 2022-23 की पहली तिमाही में GDP ग्रोथ रेट 13.5% रहा है लेकिन ये RBI के 16.2% के अनुमान से कम है 2022-23 की पहली तिमाही में निवेश रेट 14.6% के लिए भी तो रहा है